नवजात शिशु की एक और बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम या एक सामान्य जो समस्या होती है वह होती है गैस और पेट दर्द, जिसे हम अपनी भाषा में Colic बोलते हैं। यह एक बहुत ही कॉमन समस्या है या बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और ये लगभग हर बच्चे में देखी गई है, स्पेशली जो बच्चे नवजात शिशु होते हैं। आपने देखा होगा कभी-कभी बच्चा अक्सर बहुत ही एक्सेसिव क्राई करता है, बहुत ही ज़्यादा रोने लगता है, किसी भी चीज़ से चुप नहीं होता है, अपना शरीर पूरा रो रो के लाल कर देता है। तो यह रोना जो किसी भी तरीके से शांत नहीं हो रहा है, सामान्यतः Colic या पेट में भरी गैस की वजह से होता है। अब हम समझें कि भाई ये गैस आती कहाँ से है, क्योंकि नवजात शिशु पहले छः महीने में माँ का दूध पीता है, तो यह गैस अक्सर जब वह स्तनपान करता है तो दूध पीने की प्रक्रिया के दौरान जब वो सकिंग करता है breast में, तब दूध के साथ काफ़ी मात्रा में गैस भी अंदर पी जाता है। यह गैस पेट के अंदर जाकर Colic या पेट दर्द पैदा कर सकती है। अब हम देखते हैं कि Colic से कैसे बचा जाए और यदि Colic हो तो क्या करें। Colic से बचने का सबसे अच्छा जो तरीका है वो है कि बच्चे को स्तनपान कराते समय प्रॉपर पोजीशनिंग रखें और स्तनपान या breast फीडिंग कराते समय निप्पल के अलावा जो निप्पल के चारों ओर एक एरियोला काले रंग का पार्ट होता है उसको भी बच्चे के मुंह के अंदर रखें, जिसमें एक प्रॉपर सील बन जाए और बच्चा दूध के साथ गैस या हवा अंदर ना ले पाए। दूसरा तरीका यह है कि जब भी बच्चे को दूध पिलाने के बाद कंधे पर डकार ज़रूर दिलाएं। पाँच से दस मिनट की डकार अत्यंत आवश्यक है, उसके बाद ही बच्चे को नीचे रखें। यदि आपके बच्चे को Colic हो गया है, उसने रोना शुरू कर दिया है, तब आप उस बच्चे को अपने कंधे पर लेकर पीठ में थपथपी लगाना शुरू करें, यानी डकार दिलाने की कोशिश करें। और कई एंटी फ्लैटुलेंट दवाइयाँ आती हैं जो आप अपने पीडियाट्रिशियन की सलाह के बाद उस बच्चे को दे सकते हैं।